Hello girls, myself Himanshu Dhawan, मैं आपका न्यूट्रिशन एक्सपर्ट। जो मैं आज बताने जा रहा हूँ वो है PCOS के रिगार्डिंग। PCOS के रिगार्डिंग मैं इसलिए भी हमेशा हर चीज़ को बताता हूँ क्योंकि हम ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाते हैं PCOS का। हमारा जो ट्रीटमेंट है वो है आयुर्वेद बेस, क्योंकि आप कहीं से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, मे बी शायद आप एलोपैथिक ले रहे हो या होम्योपैथिक ले रहे हो, बट दोनों ही केसेस में वो आपको सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाते हैं। मान लीजिए अगर आपको मेंसेस नहीं आ रहे तो वो आपको मेंसेस की दवाई प्रोवाइड करवाते हैं, एस्ट्रोजन देंगे या आपको कोई फीमेल हार्मोन्स देंगे जिसकी वजह से आपको मेंसेस आ जाए, बट वो टेम्परेरी वर्क होता है, वो परमानेंट वर्क नहीं करता आप पे। इसके साथ साथ जैसे आपको हेयर फॉल हो रहा है और हेयर फॉल का आपको ट्रीटमेंट चाहिए तो वो दोनों आपको हेयर फॉल का ट्रीटमेंट करवाते हैं साइड बाय साइड। बट हम क्या करते हैं, आयुर्वेद में क्या होता है, हम उस चीज़ को डिस्क्राइब करना चाहता हूँ कि आयुर्वेद आपकी जो ओव्यूल सिस्टम है, मान लीजिए जो सिस्ट है PCOS, polycystic ovary syndrome, अगर पॉलीसिस्टिक सिस्ट जो आपकी ओवरीज के पास बन रही हैं या ओवरीज को, को ऊपर बन रही हैं, तो वो दिक्कत आपको फेस करनी पड़ रही है एज इन सिम्टम्स जो आपको शो होते हैं आपकी बॉडी में, जैसे कि stress, hair fall, acne pimple, infertility, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। और इसके साथ साथ आपका जो वजन जो है वो धीरे धीरे बढ़ता जाता है, इसमें भी ध्यान देना पड़ता है हमें। तो अगर हम सिस्ट की जो बन फॉर्मेशन है या उसको जो सिस्ट जो बन रही है वो अगर रिजॉल्व कर दें, तो अगर वहीं पर हम जो आपकी सिस्ट जो बन चुकी है या बन रही है उसको हम सॉर्ट आउट कर दें तो वो अपने आप ही स्लोली स्लोली आपके सारे सिम्टम्स को काम डाउन कर देगा, मतलब वो ख़त्म कर देगा, सारे सिम्टम्स ख़त्म, कि आप acne फ्री भी हो जाओगे, आपका हेयर लॉस भी नहीं होगा, और इसके साथ साथ इनफर्टिलिटी की जो आपको दिक्कत लगी रहती है, मान लीजिए कि अगर आप कंसीव नहीं कर पा रहे, वहाँ पर आप कंसीव भी आराम से कर लोगे, और जो वेट आपको जो गेन हो रहा है वो भी धीरे धीरे अपना नॉर्मल पोजीशन पे आ जाएगा। क्योंकि weightgain का रीज़न क्या होता है आपकी बॉडी में कि जब आप PCOS से लड़ रहे होते हो तो आपके अंदर एक डायबिटिक लक्षण मिलते हैं, मतलब इंसुलिन रेजिस्टेंस की क्रिएशन होती है बॉडी में। वहीं पर हम देखते हैं कि फीमेल्स एकदम से weightgain कर लेती हैं, और इसके साथ साथ जो जुड़ी हुई दिक्कतें होती हैं उसके तरफ तो हम बढ़ते ही नहीं, हम देख ही नहीं पाते। जैसे कि आप बहुत लंबे टाइम से आपको PCOD की दिक्कत है, आप एकदम से थायराइड में एक्सचेंज चेंज हो जाओगे, थायराइड की प्रॉब्लम भी साथ ले लोगे। तो हम वहाँ तक पहुँचे क्यों, थायराइड तक पहुँचे क्यों? उससे पहले अगर हमें उसका सॉल्यूशन पता है या हम सॉल्यूशन कहीं से ले सकते हैं तो क्यों ना सॉल्यूशन की तरफ जाया जाए। समझो मेरी बात को कि अगर आपकी सिस्ट को मैं सॉर्ट आउट कर दूं, अगर आपकी सिस्ट मैं ठीक कर दूं, तो आप अपने आप ही इन सब सारे सिम्टम से बच जाओगे। तो उसको बचाने के लिए, उससे बचाने के लिए आपको तो हम एक ayurvedic treatment देते हैं। आयुर्वेद ट्रीटमेंट आपको वर्क करता है सिर्फ और सिर्फ आपके सिस्ट पर।
आपके सिस्ट को धीरे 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 करके वो स्लो डाउन करके रिजॉल्व करेगा, सॉल्यूट करेगा, उसको सॉल्यूशन देगा और उसकी आपकी जो ओवरीज है वो अपने आप ही रीडेवलप होनी चालू हो जाएंगी। जहाँ पर आपकी सिस्ट जो ऑब्स्ट्रक्ट कर रही है आपकी पूरे मेंसेस को लाने के लिए या आपके ओव्यूल सिस्टम को चलाने के लिए, वहीं पर वो चीज़ अगर कम कर दें, अगर मैं सिस्ट को ठीक कर दूं तो आपका जो ओव्यूल सिस्टम है वो ठीक चलेगा, वहीं पर आपका एस्ट्रोजन सही बनेगा। वहीं पर जब एस्ट्रोजन सही बनेगा तो आपके टेस्टोस्टेरोन के जो लेवल होगा वो कम होगा। जब टेस्टोस्टेरोन का लेवल कम होगा तो वहाँ पर आपके facialhair और acne पिंपल्स की दिक्कत ही नहीं मिलेगी। जब आप टेस्टोस्टेरोन के लेवल को कम कर लोगे तो अपने आप ही ऑटोमेटिकली आपकी बॉडी अच्छी तरीके से एक फिट फीमेल बॉडी की तरफ कन्वर्ट होनी चालू हो जाएगी। तो फिट फीमेल बॉडी की तरफ कन्वर्ट करने के लिए आपको कुछ अपने लिए करना चाहिए। जैसे कि मैं आपको कुछ एक्सरसाइज बताता हूँ, वो तो आपकी चल ही रही हैं, मे बी शायद आप कर रहे हो नहीं, तो आप अगर उन एक्सरसाइज के साथ एक आयुर्वेदिक मेडिकेशन लेते हो या ayurvedic treatment पर लेते हो, कहीं से भी लेते हो, तो वो आपको एक अच्छा रिजल्ट देगी, आपको एक फ़ायदेमंद रिजल्ट देगी आपके PCOS से लड़ने के लिए। और इसके साथ साथ अगर आप थायराइड के पेशेंट हो या आपको दिक्कत लगी रहती है कि आप एकदम से वेट गेन कर लेते हो, वहाँ पर भी यही मेडिसिन्स आपको हेल्प करती है थायराइड से भी बचने के लिए। सो, आयुर्वेद को आप पकड़ो। आयुर्वेद हम जानते हैं थोड़ा स्लो होता है, बट इतना स्लो नहीं होता कि आपको ठीक ना कर पाए। आप लंबा टाइम चाहते हो कि हमारी मेडिसिन लंबा टाइम, अभी तक भी तो आप एलोपैथिक पे भी इतना ही फोकस करते हो, एलोपैथिक को भी तो इतना लंबा टाइम चला लेते हो। आपको जो मेंसेस जो आपको आने चाहिए अपनी साइकिल के टाइम पे, बट वो साइकिल के टाइम पे नहीं आ पा रहे, तकरीबन वन वन मंथ डिले हो जाते हैं, टू मंथ डिले हो जाते हैं, जिसकी वजह से ना आप कंसीव कर पाते हो, ना आप अपने facialhair को रोक पाते हो, ना अपने वेट गेन को रोक पाते हो। तो सॉल्यूशन अपने सिस्ट को रिजॉल्व करने में है, डिसॉल्व करने में है, ना कि आप अपने उस अलग से बाहर से उन टैबलेट्स को इनटेक करने में है। समझो उन सब चीज़ों को। तो इसलिए हम आपको सबको सजेस्ट करते हैं कि आप आयुर्वेद की तरफ जाइए। आयुर्वेद आपका पूरा ध्यान रखेगा और अच्छा ध्यान रखेगा, और अच्छे ध्यान के साथ साथ आपको जो सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, ये जो आपने PCOS के, के साथ साथ जिस चीज़ से आप लड़ रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, उनसे भी लड़ने में सहायक होगा, आपकी हेल्प करेगा, या कुछ टाइम बाद आपको उनसे लड़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो समझो इन सब चीज़ों को। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और बेल आइकन दबा दीजिएगा। Thank you, thank you very much.